अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सबके साथ Bread की बहुत ही मज़ेदार की मिठाई की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आप इसे Instant Rasmalai भी बोल सकते हैं। बहुत ही यूनिक रेसिपी है, इसे आप ट्राई करना मत भूलिएगा क्योंकि बहुत जल्द बनकर भी तैयार हो जाता है। अगर आप अपने गेस्ट को भी इसे सर्व करेंगे तो उन्हें पता भी नहीं चलेगा आपने इसे Bread से बनाया है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने एक कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई में हाफ लीटर के करीब दूध मैंने डाल लिया है। Full fat milk cream लिया है। इससे क्या है ना, रबड़ी बहुत ही अच्छी बनती है। तो जब हमारा दूध अच्छी तरह से खौलने लगेगा, मैं यहाँ पर चार छोटी इलायची को कूट कर उसका पाउडर करके डाल लूँगी। तो देखिए यहाँ पर जो है दूध अच्छी तरह से खौलने लगा है। अब मैं यहाँ पर इलायची पाउडर डाल लेती हूँ। इसी के साथ मैं यहाँ पर चार चम्मच के करीब चीनी भी ऐड कर लूँगी। चीनी यहाँ पर हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि बाद में हमें Bread में भी स्टफिंग करनी होती है मीठी, तो इसीलिए मैं यहाँ पर चीनी हल्का सा डाली हूँ, चार चम्मच के करीब। अब हमें क्या करना है, एक चम्मच के करीब Cornflour powder का इस्तेमाल करना है। इससे क्या है ना, रबड़ी जल्द बन जाता है, यानी दूध गाढ़ा जल्दी हो जाता है। तो देखिए एक चम्मच के करीब मैंने Cornflour powder का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। लम्स बिल्कुल भी हमें यहाँ पर नहीं रखना है। अब मैं स्टोव का फ्लेम मीडियम लो कर लूँगी। मीडियम लो फ्लेम पर हम इसे दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद हमारा मलाई बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अब जो है हमारा दूध कितना सूख चुका है, आप देख सकते हैं गाढ़ा हो चुका है। अब मैं स्टोव को ऑफ़ कर लूँगी। इतना ही हमें दूध को गाढ़ा रखना है, इससे ज़्यादा हम नहीं सुखाएंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद भी थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेप होता है Bread. Bread यहाँ पर मैंने वाइट Bread का इस्तेमाल किया है। इस तरह से एक कैप ले ली हूँ और इसे मैं इस तरह से कट कर लूँगी। तो यहाँ पर क्या है ना, आप अपने हिसाब से Bread को कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं राउंड शेप में कट कर रही हूँ एक कैप लेकर। तो इसी तरह से मैं सभी Bread को पहले कट कर लूँगी। तो आपके पास अगर कुकीज़ कटर है तो आप इस तरह से कुकीज़ कटर से भी इसे कट कर सकते हैं। तो सभी Bread को मैंने इस तरह से कट कर लिया है और एक कटोरी में मैंने पानी रखा है। एक प्लेट पर आप देख सकते हैं मैंने 100 ग्राम मावा में दो चम्मच के करीब Sugar powder डालकर और कुछ बादाम को मैंने बारीक काट कर मिक्स कर लिया है। इस तरह से आपको एक स्टफिंग तैयार करना है। बहुत ही मज़ेदार का लगता है अगर हम इस तरह से स्टफिंग करके मीठा बनाते हैं Bread का। आप चाहें तो Simple सा Bread भी रख सकते हैं, लेकिन अगर हम इस तरह से स्टफिंग करके बनाते हैं तो खाने में बहुत ही मज़ेदार का लगता है। मैं यहाँ पर मावा का इस्तेमाल की हूँ। अगर आप यहाँ पर मिल्क पाउडर का इस्तेमाल करेंगे उसमें आप Sugar powder ऐड ना कीजिए। मिल्क पाउडर में थोड़ा सा घी डालकर उसे मिक्स कर लीजिए, थोड़ा सा दूध डालकर। इस तरह से आपका इंस्टेंट मावा भी बनकर तैयार हो जाएगा। एक Bread के ऊपर मैं इस तरह से स्टफिंग रख रही हूँ, दूसरे Bread पर मैं पानी लगाकर इसे इसके ऊपर रख लूँगी ताकि ये अच्छी तरह से चिपक जाए, एक दूसरे से खुलेगा नहीं। इसी तरह से सभी Bread को हम पहले तैयार कर लेंगे। उसके बाद हमने जो दूध को सुखा कर पका कर रखा है उसे हम इस पर डिप करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पहले तैयार कर लिया सभी Bread को। अब मैं इसे सर्विंग बाउल पर एक एक करते हुए रख लेती हूँ।
बहुत ही Simple रेसिपी है, इसे बनाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी, झटपट बन कर भी तैयार हो जाता है। अब मैं यहाँ पर दूध डाल लेती हूँ। हमने जो मिक्सचर बना कर रखा है गाढ़ा सा, देखिए कितना ठंडा होने के बाद ये गाढ़ा होते जाता है। तो सभी दूध को मैं यहाँ पर शामिल कर लूँगी और उसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बादाम को बारीक काट कर डाल दूँगी और इसे हमें रखना है आधे घंटे के लिए फ्रीज़ में रख लें। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद खाएँ तो ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसे इंस्टेंट भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे सर्व करेंगे तो ये खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने बादाम को बारीक काट कर डाल लिया है। तो चलिए इस ट्रे को मैं आधे घंटे के लिए फ्रीज़ में रख लेती हूँ सेट होने के लिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Bread का मीठा बिल्कुल बनकर तैयार है। आधे घंटे के बाद देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। उसका मलाई हमने जो बनाकर तैयार किया था बहुत ही मज़ेदार का लगता है और Bread जो है बहुत ही अच्छी तरह से ऑब्जॉर्व कर लेता है अपने अंदर। तो देखिए कितना सॉफ्ट बना है, अंदर हमने मावा रखा है तो ये खाने में बहुत ही लजीज है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, Simple सा रेसिपी है, झटपट बनकर भी तैयार हो जाता है। अगर आप अपने गेस्ट को इसे सर्व करेंगे उन्हें पता भी नहीं चलेगा आपने इसे Bread से बनाया है। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Bread की मिठाई आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए। उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।